हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं ब्रजेन। आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये लेक्चर मैं CTET परीक्षा के पर्पज़ से स्टार्ट कर रहा हूं और ये बाल मनोविज्ञान का पहला लेक्चर होगा CTET परीक्षा के लिए। और इस वीडियो में बात कर रहा हूँ शिक्षा की, और शिक्षा क्या है, शिक्षा का अर्थ क्या है, शिक्षा की परिभाषाएं क्या हैं, इनको हम बहुत ही विस्तार से यहाँ पे जानेंगे। दोस्तों, वीडियो देखने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। ये बिल्कुल फ्री होता है, सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं कटता है दोस्तों। और आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी आप प्रेस करिए ताकि आपको ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और जब भी कोई नया वीडियो अपडेट होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप सब्सक्राइब करने के बाद जो एक घंटी का आइकन होता है, बेल का आइकन होता है, उसको आप प्रेस कर देंगे। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। शिक्षा क्या है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्टरी CTET के प्रिपरेशन का जो वीडियो था कि क्या हमारी स्ट्रेटजी हो, कैसे हम प्रिपेयर करें ताकि हम इसमें बहुत अच्छे मार्क्स अचीव कर पाएँ। दोस्तों मैंने बताया था कि साइकोलॉजी और आपका जो टीचिंग एप्टीट्यूड है, बाल मनोविज्ञान और शिक्षण अभिरुचि और जिसको आप पेडागॉजी कहते हैं, इन टॉपिक्स को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो आपको CTET में बहुत ही आसानी से आपको अच्छे मार्क्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। देख आप देख पा रहे हैं कि शिक्षा का अर्थ और प्रमुख परिभाषाएं हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों शिक्षा शब्द जो है आप सभी जानते हैं कि एजुकेशन, इंग्लिश में इसे एजुकेशन कहते हैं। और ये जो शब्द है एजुकेशन या एडुकेशन, लैटिन भाषा के शब्द एजुकेटम से बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, लैटिन भाषा के शब्द एजुकेटम से बना हुआ है, जिसका अर्थ अंदर से आगे बढ़ाना है। यानी कि हमें हमारे अंदर जो एक शक्ति है, हमारे अंदर जो ताकत है, हमारे अंदर जो गॉड गिफ्टेड एक बौद्धिक क्षमता है, उसको आगे बढ़ाना, उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना, उसको पॉलिश करना ही एजुकेशन है, उसे ही हम शिक्षा कहते हैं। दोस्तों शिक्षा शब्द की और भी व्याख्या आपने पढ़ी होगी कि शिक्षा शब्द शिक्ष धातु से बना है, शिक्ष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है अंदर से बाहर निकालना, आगे बढ़ाना और सिखाना। तो कुल मिला के वही मतलब यहाँ पे भी है। और कहीं-कहीं एजुकेशन शब्द की उत्पत्ति एजुकेयर शब्द से भी बताई जाती है। दोस्तों अलग-अलग किताबों में अलग-अलग उल्लेख है, तो बहुत ज़्यादा ये बड़ा इशू नहीं है, इस पे विवाद का कोई इशू नहीं है। तो आप जो पढ़ते हैं वो लगभग ठीक है। एजुकेटम, एजुकेयर लगभग एक ही है, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, तो इसको लेके आप बहुत ज़्यादा टेंशन मत लीजिए।
और जो इसका एक फाइनलाइज कंक्लूज़न है वो ये है कि जन्मजात शक्ति को बाहर अभिव्यक्त करना, जो हमारे अंदर एक जन्मजात शक्ति है, जन्मजात एक पावर है, जिसको मैंने कहा कि गॉड गिफ्टेड है, नेच-, नेचर ने हमें दिया है, वो जो अंदर शक्ति है उसको बाहर लाना, उसको अभिव्यक्ति के द्वारा व्यक्त करना ही शिक्षा है। दोस्तों ये तो एक कॉमन पॉइंट है, कॉमन व्यू है कि शिक्षा क्या है, हम उसको देख पा रहे हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण डेफिनेशंस हैं जो बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों ने और भारत के मनीषियों ने दी है, जो आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो उन पे एक नज़र डालते हैं कि वो कौन सी प्रमुख परिभाषाएं हैं। तो सबसे पहले परिभाषा मैंने लिया है, शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। ये बहुत ही फेमस सेंटेंस आपने सभी सुना हुआ, सा विद्या या विमुक्त है, सा विद्या या विमुक्त है। ये विद्यालय के लोगों में, स्कूल के लोगों में और लगभग जो एकेडमीज़ होती हैं, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वहाँ ज़रूर ये भी लिखा होता है कि सा विद्या या विमुक्त है, जो एक संस्कृत का वाक्य है, संस्कृत की सूक्ति है, जिसका अर्थ होता है शिक्षा वह है जो मुक्ति दिलाए। मुक्ति किससे दिलाए? अज्ञानता से, गरीबी से और अंधविश्वास से। वही है शिक्षा जो हमें प्रकाश की ओर ले जाए। और किसने इस सूक्ति का या किसने इस पंक्ति का जो है उल्लेख किया, वो है शंकराचार्य। जी हाँ, आप हिंदू धर्म के प्रणेता के रूप में शंकराचार्य को जानते हैं, तो शंकराचार्य की ये पंक्ति है, इसका उल्लेख इस तरह से दिया गया है कि सा विद्या या विमुक्त है। दोस्तों दूसरी परिभाषा है मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है। दोस्तों बहुत ही सटीक परिभाषा है, इसको आप समझ सकते हैं। कह रहे हैं मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता, यानी कि इंसान के अंदर जो अंदर एक परफेक्टनेस मौजूद है, जो उसके अंदर निहित है, उसी को अभिव्यक्त करना, उसी को ही बाहर एक्सप्लेन करना, उसको प्रेजेंट करना ही क्या है, शिक्षा है। ये कौन कह रहा है? यूथ आइकन इंडिया के सबसे बड़े युवाओं के आइकन जिन्हें कहा जाता है स्वामी विवेकानंद। तो ये इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषा है, ये बहुत बड़ी शख्सियत हैं, तो इसलिए इनकी परिभाषा महत्वपूर्ण हो जाती है। मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है। किसकी डेफिनेशन है? स्वामी विवेकानंद जी की है। शिक्षा का अर्थ सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है जो अपने वातावरण को नियंत्रित करने तथा अपनी संभावनाओं को पूरा करने योग्य बनाती है। दोस्तों ये थोड़ा सा लंबी परिभाषा है और आपको अगर ध्यान से पढ़ेंगे तभी इसको समझ पाएंगे कहना क्या चाह रहे हैं। कह रहे हैं शिक्षा का अर्थ सर्वमान्य विचारों को विकसित करना, मतलब ऐसे विचारों को डेवलप करना जो हर जगह पे मान्य हो, यूनिवर्सली अप्रूव्ड हो, हर जगह वो एक्सेप्टेबल हो, जो और वो विचार अपने वातावरण को नियंत्रित करने तथा अपनी संभावनाओं को पूरा करने योग्य बनाएं। हमारे आसपास जो इन्वायरमेंट है उसको नियंत्रित करें और जो पोटेंशियल है उसको हमारे अंदर जो संभावना है, जो पोटेंशियल मौजूद है, उसको करने के योग्य हमें जो बनाए वही एजुकेशन है। बहुत ही सटीक परिभाषा है और बहुत ही कह लीजिए कि एक व्यापक परिभाषा है। ये किसकी है दोस्तों? ये जॉन डीवी की है। जी हाँ, ये मनोवैज्ञानिक जॉन डीवी की परिभाषा है, आप इसको याद रख सकते हैं। अगली परिभाषा है, शिक्षा का अर्थ सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है जो प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में विलुप्त है। दोस्तों ये परिभाषा भी काफ़ी मिलती जुलती है स्वामी विवेकानंद की परिभाषा से। ये भी कह रहे हैं कि शिक्षा का अर्थ सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है, ऐसे विचारों को विकसित करना जो सभी के द्वारा मान्य हो और जो प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में विलुप्त हो, जो हर मस्ति हर इंसान के दिमाग में मौजूद हो, उसी में लुप्त हो, खोई हुई हो, उसको विकसित करना, उस शक्ति को, उस ताकत को निखारना ही शिक्षा है। और ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है महान दार्शनिक सुकरात जी ने कहा। सुकरात की परिभाषा है कि शिक्षा का अर्थ सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है। दोस्तों सुकरात की परिभाषा, अरस्तु की परिभाषा, ये सब परिभाषाएं अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इन इन परिभाषाओं को गौर से याद करते चलिएगा। अगली परिभाषा है, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण सर्वोत्तम विकास से है। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो इसलिए जाती क्योंकि ये महात्मा गांधी की डेफिनेशन है। महात्मा गांधी महात्मा गांधी जी ने शिक्षा को परिभाषित किया कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण सर्वोत्तम विकास से है। बालक और मनुष्य दोनों को शामिल किया, फिर उसके बाद शरीर, मस्तिष्क, आत्मा के सर्वांगीण, शरीर को भी शामिल कर रहे हैं, मस्तिष्क को भी, आत्मा को, और सर्वांगीण ऑल राउंड डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं और सर्वोत्तम विकास जो है बेस्ट डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। तो ये डेफिनेशन किसकी? ये महात्मा गांधी जी की, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण डेफिनेशन है। दोस्तों अगले नंबर पे सबसे चर्चित, बहुत ही फेमस, बहुत ही इजी डेफिनेशन आप सभी को पता भी होगी, यहाँ मैंने इसको शामिल किया है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। दोस्तों ये अरस्तु की है, आप सभी जानते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इतनी परिभाषाएं जो मुझे महत्वपूर्ण लगी दोस्तों, मैं आपके लिए कलेक्ट किया और मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि इनको आप एक दो बार देखेंगे और आसानी से आपको ये प्रिपेयर्ड हो जाएंगी और काफ़ी महत्वपूर्ण ये परिभाषाएं हैं। दोस्तों इसके बाद के वीडियो में मैं आपको और महत्वपूर्ण जानकारी बाल मनोविज्ञान से संबंधित लेके बैक टू बैक आऊँगा। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं और पसंद आते हैं तो अपने दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर भी करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ करें। दोस्तों बहुत सारी शुभकामनाएं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।